गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हमारी डेट है ट्वेंटी वन, डे है हमारा फ्राइडे। आज हम maths के FA4 का टेस्ट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है टिक द करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर जो सही ऑप्शन है उस पर राइट करना है। What is the number of seventy nine, तो सेवेंटी नाइन कौन सा है इस ऑप्शन में, तो वहाँ पर राइट करना है। सेकंड है what is the number name of the sixty five, तो सिक्सटी फाइव का नंबर नेम कौन सा है, तो यहाँ पर सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव पे हम बॉक्स में राइट कर देंगे। नेक्स्ट है what is the number of the eighty eight, जो एटी एट का नंबर है उस पर हमें राइट करना है। सेकंड क्वेश्चन में हम आते हैं मैच द फॉलोइंग, तो इसमें हमें मैच करना है। जैसे फोर्टी एट हो गया तो हमें फोर्टी एट पे मैच करना है, फिफ्टी टू हो गया तो फिफ्टी टू पे मैच करना है, सेवेंटी टू है तो सेवेंटी टू पे मैच करना है। तो इस तरीके से हम इनको पूरे को मैच करेंगे। नेक्स्ट है व्हाट कम्स, फर्स्ट में है जस्ट आफ्टर, इसके बाद क्या आता है, एटी नाइन के बाद जो आता है वो यहाँ पर लिखेंगे। जस्ट बिफोर, एटी एट से पहले क्या आता है वो इस बॉक्स में लिखेंगे। बिटवीन, बिटवीन का मतलब बीच में, एटी फाइव और एटी सेवन के बीच में क्या आता है हम इस बॉक्स में करेंगे। नेक्स्ट है ऐड द फॉलोइंग, इसमें ऐड करना है टू और थ्री को हम ऐड करेंगे, जो आंसर आएगा वो यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट है सब्ट्रैक्शन, तो सब्ट्रैक्ट में क्या होता है, इसमें क्या सिक्स में से जैसे फाइव माइनस करेंगे जो आएगा आंसर ये यहाँ पर लिखेंगे। जैसे सिक्स में से फाइव किया तो वन आएगा तो यहाँ पर वन लिखेंगे। इस तरीके से हम ये माइनस करने हैं। नेक्स्ट है fill in the blanks, repeated addition और मल्टीप्लिकेशन। पहले क्या करना है, हमें इन सबको ऐड करना है, जो आंसर आता है यहाँ है, फिर इसको कितनी बार ऐड हुआ है, कितनी बार लिखे हुए, one two three four five six, six है तो सिक्स, फिर यहाँ पर सिक्स को किससे कर रहे हैं, टू से, तो इस तरीके से हमें लिखना है। यहाँ पर हमारी ये FA4 की टेस्ट ख़त्म होता है। आपको कोई डाउट्स हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you. Good morning student, आज हमारी डेट है ट्वेंटी वन, डे है हमारा फ्राइडे। आज हम EVS की FA4 टेस्ट करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट है टिक द करेक्ट आंसर, हमें करेक्ट आंसर पर टिक करना है। Elephant like to eat, elephant क्या पसंद करता है खाना, जो उसको पसंद है उस पर राइट करेंगे। जैसे एलिफेंट को शुगर केन पसंद है तो उस पर राइट करेंगे। रैबिट्स लाइक टू ईट, जो रैबिट्स को पसंद है, जो रैबिट पसंद करता है सबसे ज़्यादा खाना, तो उस पर राइट करेंगे। मंकी लाइक टू ईट, जो मंकी को सबसे ज़्यादा पसंद है उस पर राइट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये हमें फिलअप्स करने हैं। तो क्या करना है, जो गोट एंड डियर आर, ये जो गोट और डियर क्या खाते हैं, वो क्या है, तो वो ग्रास है, तो ग्रास खाते हैं। तो यहाँ पर, तो यहाँ पर जैसे कि प्लांट ईटर है, तो ये प्लांट खाते हैं, मतलब घास फूस वगैरह ये सब खाते हैं, तो यहाँ पर ये आ जाए। इस तरीके से फ्रॉग is an, frog क्या है, लोयन एंड टाइगर आर, वो दोनों मतलब क्या खाते हैं, स्पैरो एंड पिजन, इस तरीके से इनके जो खाते हैं उनका लिखना है। यहाँ पर ये ऑप्शन दिए हुए हैं, इनको देख के। नेक्स्ट है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें क्या है, इसमें we use dash to draw underground water, जो हम मतलब अंडरग्राउंड वाटर से हम जो लेते हैं वो यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर हिंट दिए हुए हिंट को देखकर हमें इन फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। नेक्स्ट है हमारा question answer, name the main source of water. जो हमारा मेन सोर्स है वाटर का वो हमें यहाँ पर लिखना है, हमें इन तीनों के आंसर लिखने हैं। यहाँ पर हमारी वर्कशीट, यहाँ पर हमारे FA4 test खत्म होता है। आपको कोई डाउट्स हो पूछ सकते हैं। Thank you.